हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है मानव और आपका स्वागत है आपके अपने चैनल RC Mashup में। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं WWE के डे फर्स्ट पेपर व्यू में होने वाला Roman Reigns versus Brock Lesnar के बीच में हाई वोल्टेज मेगा मैच के बारे में। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि हम सब जानते हैं कि WWE का next big pay per view day one होने वाला है और दोस्तों WWE ने डे फर्स्ट पेपर व्यू में Roman Reigns versus Brock Lesnar के मेगा मैच की बुकिंग की है। और दोस्तों WWE ने हमेशा से Roman Reigns versus Brock Lesnar के मैच को बिगेस्ट मनी मैच माना है और दोस्तों फैंस भी हमेशा से एक्साइटेड रहते हैं Roman Reigns और brock lesnar के मैच को देखने के लिए। और दोस्तों WWE ने भी Roman Reigns versus Brock Lesnar के मैच के रिगार्डिंग अपनी सारी तैयारी कर ली है। और दोस्तों Roman Reigns और brock lesnar का मैच बहुत ही जबरदस्त होगा, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन दोस्तों अगर बात किया जाए Roman Reigns versus Brock Lesnar के मैच की, तो रूमर्स के अकॉर्डिंग इस मैच का रिजल्ट पूरे WWE फैंस को चौंका सकता है। दोस्तों इस मैच में हमें पॉल हेमन का इंटरफेरेंस भी देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों जैसा कि हमने लास्ट वीक की smackdown के शो पर देखा था कि पॉल हेमन ने Roman Reigns के साथ डिस्प्यूट होने के बावजूद अपने इंटरव्यू में Roman Reigns की जमकर तारीफ की। तो दोस्तों जिस कारण WWE फैंस भी कंफ्यूज हो गए हैं कि Paul Heyman day first pay per view में अपने ट्राइबल चीफ Roman Reigns का साथ देंगे या अपने the guy brock lesnar का साथ देंगे। दोस्तों जिस कारण इस मैच की हाइप फैंस के बीच और ज्यादा बढ़ गई है। दोस्तों डे मेल्टिजर जैसे ट्रस्टेड स्पोर्ट हब की बात मानी जाए तो इस मैच में हमें Roman Reigns अपना यूनिवर्सल चैंपियनशिप रिटेन करते हुए दिखाई दे सकते हैं। इसके पीछे की दोस्तों डे मेल्टिजर ने अपनी थ्योरी बताई है कि WWE ने रेसलमेनिया 38 में Roman Reigns versus Brock Lesnar के बीच में एक मेगा मैच की प्लानिंग कर रखी है, जिस कारण रेसलमेनिया 38 तक Roman Reigns अपना यूनिवर्सल चैंपियनशिप नहीं हारेंगे। दोस्तों इसके अलावा फैंस के दिमाग में एक और क्वेश्चन है कि क्या Roman Reigns और पॉल हेमन के बीच में जो हमें डिस्प्यूट देखने को मिला था वो Roman Reigns की प्लानिंग है ताकि डे फर्स्ट पेपर व्यू में वो brock lesnar को हरा सके। तो दोस्तों हमें सेकंड जनवरी को पता ही चल जाएगा कि इस मैच में कौन जीतेगा और दोस्तों पॉल हेमन का Roman Reigns versus Brock Lesnar के मैच में क्या रोल होगा इसके बारे में भी पता चल जाएगा। तो दोस्तों इस मैच के रिगार्डिंग अगर आपके कुछ थॉट है तो अपने थॉट को नीचे कमेंट में जरूर बताइएगा। तो दोस्तों वीडियो यहीं तक था। अगर आपको वीडियो में कुछ पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो thank you, मिलते हैं नेक्स्ट।